हलो स्टुनेंट मेरा नाम बुपेंद्र पटेल है और आप देख रहे हैं मेरी यूट्यूब चैनल LCS जैसे मैंने आपको बताया था कुछ अपडेट भी शेयर किया था थ्रू माई चैनल की एग्जाम जो होने वाली थी वो ऑफलाइन ने ओनलाइन के थोड़िक बहुत इस्यू चाल रहे थे तेन अप्टर जीट्यू है अनॉंस्ट देट वी विल पोस्पांड दी विंटर 2020-20 एग्जाब एंड वी विल स्टार्ट दी न्यू अकेडेमिक सेशन नेक्स सेमिस्टर फोर्ट सिक्स एन एट सो उसके एक मैने एनॉंस्मेंट करना चाहता हूं कॉम्पूटर एंजिनेरिंग एंड इंफर्मेशन टेकनलोजी स्टूडेन के लिए यह 110 परसंट इंपॉंट है कॉम्पूटर आइटी स्टूडेन के लिए और इस वीडियो को पूरू से एंड तक देखना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना क्यूंकि जैसा मैं कुछ नया अपडेट डालता हूं तो आप तक यह पहुँच जाए तो चलो सुरू करते हैं आज का हमारा यह वीडियो के एनाउस्मेंट क्या है तो बेसिकली मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो न्यू सिलेबस आफर हुआ है फोर्थ एंड शीक सेमिस्टर में जो कम्पूटर आइटी में सब्जेक आते हैं अब्जेक को रेंटे प्रोग्रामिंग वन, ऑपरेटिंग सिस्टम, कम्पूटर और्गिनाजिशन और अर्किटेक्चर एंड जो 6M में है जो इंपॉर्टर सब्जेक है वेब प्रोग्रामिंग, डेटा माइनिग, आउटी एंड, इट्स एप्लिकेशन और डेटा विज्यूलाइजिशन सो मैं ये चीज आपको क्यों बता रहा हूँ कहीं सारे बच्चे इस वीडियो को देखके यही सोचेंगे कि ये तो पता है हमें, लेकिन आपको ये पता नहीं कि आप पढ़ोगे तो आपको कौन से सब्जेक में दिक्कत आने वाली है सो मैं इस वीडियो को इसलिए बना रहा हूँ कि आपको जो सब्जेक डिफिकल लगता हो तो वो सब्जेक के नाम मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में डाल देना क्योंकि मैं जानना चाता हूँ कि मैं कौन से सब्जेक पे वीडियो बनाओ नेक्स्ट जो सिरीज में बनाना चाता हूँ क्योंकि मेरा मोटी विया ही होता है कि मैं वीडियो के थुरू आपको कोई subject अच्छे से सीखा भाऊं तो मेरी request है कि इन जो subject हैं operating system की आपको वीडियो मेरे channel पर मिल जाएंगे थोड़े बहुत और जो मेरा remaining part है I will cover in very short time जो मैंने अभी 8 SM में था WDM web data management है, python programming है 7 SM में mobile computing है, wireless communication है, web technology है, यह सारे वीडियो में बनाय हुए है मेरी channel पर आपको मिल जाएंगे so मैंने सोचा कि यह subject नए है, but obvious है जो faculty है as well as the student है दोनों को दिक्कत आएगी क्योंकि यह पहली बार subject offer हुए है so मैं आपको request करता हूँ कि आपको जो भी choice हो आपकी so इस video के comment box में डाल दीजिए कि आपको कौन सा subject मेरे video के थूँ आपको पढ़ना है so मैं try करूँगा कि maximum subject के video में इस channel के थूँ आप तक पहुचाता रहा हूँ और आपको वहाँ से easily समझ में आ जाए जो भी topics इस syllabus में है so इस video में मैं आप सबको heartly request करता हूँ कि please give me a choice कि आपको कौन सा subject पढ़ना है so मैं easily उस video पे work out करके उस subject पे work out करके आपके थूँ ये video share कर सको so इस video में इतना ही thank you for watching my youtube channel and don't forget to click on like button thank you